आप सबको जय जोहार, नमस्कार। मेरी और एक vlog वीडियो में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं जा रही हूँ मल बाज़ार। तो जाने से पहले मैं बड़ी माँ से मिल ले रही हूँ क्योंकि उनका तबीयत अभी थोड़ा सा ख़राब है, तो आप लोग सबको उनके लिए प्रे ज़रूर कीजिएगा। तो अभी मैं डायरेक्ट निकल जाऊँगी जलपाईगुड़ी जो मेन बस स्टैंड है वहाँ पे, क्योंकि वहीं से मुझको बस लेना है और मैं आ चुकी हूँ टोटो में करके। तो अभी देखती हूँ क्या हाल है। दूर से तो बहुत भीड़ दिख रहा है, तो जब मैंने भीड़ देखा तो मैं पूछी टिकट काउंटर में कि इतना भीड़ क्यों है। तो अभी इधर हुजूर साहिब मेला लगता है तो उसी का इतना भीड़ है। टिकट मैंने काट लिया, अब जो है मैं अपनी सीट में बैठ जाती हूँ। अभी बारह बजे हैं तो बस छूट गई और मैं पहुँच भी गई। ठीक है, दो घंटा लगता है पहुँचने में, तो दो बजे हैं अभी, पहुँच गई हूँ। तो सोनगछी में पहुँच के, मलबाजार सोनगछी में जो जहाँ पे मुझे जाना था वहाँ पहुँच के देख रही हूँ बारिश जैसा हालत हो गया है, बहुत हालत ख़राब और बारिश आ रही है। तो वहाँ से मुझे जाने के लिए कुछ मिला नहीं, आ, कोई जा नहीं रहा था बारिश के चलते, तो मुझे फिर से और आगे जाना पड़ा। मलबाजार में जो कैल्टेक्स बोल के जगह है वहाँ से मुझे फिर आ, जो गाड़ी सब जाते हैं वहाँ पे मुझको जाना पड़ेगा। तो ये सब जो गाड़ी देख रहे हैं ना, इसी में मुझे जाना है। तो एक गाड़ी मैं पूछती हूँ तो वहाँ बोलते हैं कि हाँ जाएंगे, लेकिन फिर अभी छूटने में टाइम था तो मैं सोचा चाय पी लेती हूँ। कैल्टेक्स में बड़ी मुश्किल से मुझको ढूंढते ढूंढते चाय की दुकान तो मिली, लेकिन वहाँ पे थोड़ा सा टाइम लग गया चाय बनाने में, लेकिन चाय अच्छा था। चाय पीने के बाद फिर मैं चली जाती हूँ जहाँ पे मुझे जहाँ से मुझे गाड़ी लेना था। तो जाके देखती हूँ कि ऑलमोस्ट भर चुके हैं, लेकिन फिर भी उन लोग उन लोग एकदम जब तक गाड़ी को नहीं भरते तब तक छोड़ते नहीं है। तो वहीं पे तो आधा घंटा से ज़्यादा तो टाइम वहीं पे लग गया। उसके बाद में फिर बस मतलब ये जो गाड़ी है वो छूटी और पहुंचने में लगभग आधा घंटा जैसे तो लग ही गया। आ, तो बारिश देखिए हो रही थी, अब उतना समझ में तो नहीं आ रहा है, रुक गई थी उसके बाद में, लेकिन थोड़ा बहुत बारिश बारिश जैसा ही वेदर था उस दिन। और मैं पहुंचने से पहले ही थोड़ा ज़्यादा बारिश हो गया था उधर, इसीलिए आपको रोड सब जो वो भींगा दिखा मतलब दिख रहा होगा। तो नज़ारा बहुत ही अच्छा था, बगान के बीच से ऐसे रास्ता तो अच्छा लग रहा था। तो मुझे लग रहा था मैं कब पहुंचूंगी और मैं कब स्टार्ट करूंगी। एक अलग सा टेंशन रहता है जब हम बुकिंग लेते हैं, जब तक हम मेन वेन्यू में नहीं पहुंचते तब तक एक टेंशन रहता है, फिर वहाँ पे कब तक मैं कंप्लीट करूँगी उस वो सब का टेंशन रहता है। तो ब्राइड को जो है मैं साड़ी वाड़ी पहना दी हूँ और अभी मैं फ़टाफट उनका मेकअप करूँगी। और मेकअप करने के साथ साथ जो है मुझे निकलना भी है जलपाईगुड़ी के लिए, इसलिए जो है मैं उसका मेकअप स्टार्ट कर देती हूँ। तो उनको जैसा मेकअप चाहिए था, उनको अपने स्किन टोन से थोड़ा लाइट टाइप का मेकअप चाहिए था। आ, तो मेकअप कंप्लीट है, तो आपको भी मैं दिखाऊंगी उनका मेकअप कैसे हुआ है। तो यहाँ पे वो लोग अभी बैठने वाले हैं, तो सोचिए एक शॉट ले लेती हूँ। वैसे मुझे लेट हो रहा था निकलने के लिए, तो वहाँ पे लाइट वगैरह ठीक कर रहे थे, तो वहाँ पे मेरा बहुत बहुत ज़्यादा लेट हो गया। तो ये है फाइनल उनका लुक, ये ग्रूम एंड ब्राइड यहाँ पे बैठे हुए हैं। तो इनसे आ, मिलने के बाद में रिव्यू एंड वीडियोस फ़ोटोज़ लेने के बाद में उनको बाय बाय टाटा करके मैं निकल जाती हूँ घर के लिए, जलपाईगुड़ी के लिए। तो आ, मुझे एक भैया पहुँचा देने जाएंगे, आ, शायद दो भैया जाएंगे, ये भैया और इस, इनके साथ और एक भैया। तो काफ़ी रात हो गई है, और रात मतलब अभी शाम के साढ़े छः बज रहे हैं। तो मुझे नहीं पता कि अभी बस मिलेगा नहीं मिलेगा, लेकिन I hope बस मिल जाए। तो ये उनका गेट का सजावट है। तो हम लोग अभी निकल चुके हैं। वैसे तो सुनने में आ रहा था कि उधर बाघ वगैरह बहुत निकलता है, तो मैं बस भगवान का नाम लेके निकल पड़ी और कैलटेक्स में पहुंच गई। कैलटेक्स में पहुंच के मुझे पता चला कि बस नहीं है। तो मैंने बहुत पता लगाया इधर उधर फ़ोन वगैरह करके कि अभी जलपाईगुड़ी के लिए मल बाज़ार से जलपाईगुड़ी कोई बस नहीं है। तो अभी मैं क्या की, अपने मन की तसल्ली के लिए मैं पहुंच गई, चली गई जलपाईगुड़ी सॉरी मल बाज़ार बस स्टॉप, ठीक है। वहाँ पे जाके पता चला सच में का कोई बस नहीं है। तब मैं अपनी मौसी को फ़ोन की और बुलाई कि मौसी लेने आ जाओ, क्योंकि मैं यहाँ फंस गई हूँ, घर नहीं लौट सकती। तो ये दूसरे दिन सुबह का है, मेरे फ़ोन में चार्ज बिल्कुल नहीं है, शायद पाँच या छः परसेंट ही थे। उसको मैं किसी तरह पूरी रात बचा के रखी और मॉर्निंग में मैं जा रही हूँ मेरे फ्रेंड के पास में चार्जर लेने के लिए। बेचारी को मैं सात बजे जगा दी क्योंकि वो इतनी जल्दी उठती नहीं है, लेकिन क्या करे, इमरजेंसी था तो मैं उसे पहले ही बोली थी मैं आऊँगी बोल के चार्जर लेने। तो मैं चार्जर लेके फिर वापस आ जाती हूँ मौसी के घर में, क्योंकि मैं फ़्रेश वगैरह कुछ भी नहीं हुई थी। तो अचानक से मेरा यहाँ पे रुकना हुआ था बोल के मैं कोई प्रिपरेशन में नहीं आई थी कि चार्जर लेके आऊँ कि ब्रश लेके आऊँ, ऐसा कुछ सब नहीं लाई थी। तो अभी मुझे फ़्रेश होना है, ब्रश करना है, आ, तो मैं अभी ब्रश कर दूँगी एक दुकान से। वैसे काफ़ी सालों बाद ऐसे साइकिल चला के बहुत मज़ा आ रहा है, पुराने दिन याद आ रहे थे और थोड़ा सा डर भी लग रहा था क्योंकि काफ़ी साल बाद मैं साइकिल चला रही थी। तो यहाँ से ब्रश वगैरह लेके मैं चली जाती हूँ, क्योंकि अभी मुझे घर जाके फ़्रेश होना है, रेडी होना है, क्योंकि मुझे अभी निकलना भी है नाश्ता वगैरह करके। तो अभी मैं घर जाती हूँ। घर जाके जो है सबसे पहला काम जो है वो मुझे चार्ज, फ़ोन को चार्ज में डालना है। फ़ोन को चार्ज में डालने के बाद आ, मैं मतलब मुझको रिलैक्स फील हुआ। ओके, उसके बाद में मैं फ़्रेश होके थोड़ा नाश्ता करके इनको, इन लोगों के साथ में खेलती हूँ। फिर हम लोग निकलने का तैयारी करते हैं। दस बजे, अभी साढ़े नौ और बज के पार हो गए, पौने दस बज रहे हैं, तो अभी हम निकल जा रहे हैं, क्योंकि मैं सोची थी दस बजे तक मैं निकल जाऊंगी। तो मेरी मौसी का गार्डन देख के मुझे लगा क्यों ना मैं आप लोग के साथ में भी शेयर करूं। उनका गार्डन बहुत ही सुंदर लग रहा था। तो मौसी जो है वो अपनी स्कूल जाएंगी, तो आ, मुझे छोड़ते हुए जाएंगी।
तो फिर मुझे चार्जर वापस करना था मेरी फ्रेंड का, तो उनसे मैं फिर से मिलने आई। तो ये उनकी माँ है जो कि बोल रही थी कभी और आना तो अच्छे से मिलेंगे घूमेंगे। तो मैं बोली हाँ हाँ बिल्कुल क्यों नहीं। तो अभी मुझे बस स्टेशन जो है छोड़ने जा रही है, देखते हैं बस मिलता है या फिर क्या। तो बस तो नहीं आने में थोड़ा टाइम लगता, तो ये जो गाड़ी है ये गाड़ी में उसी वक्त छूटने वाली थी, तो मैं सोची इसी में चली जाती हूँ। तो मौसी मुझको लास्ट बाय बाय कर रही थी। जैसे मैं सोची बाय बाय करूँगी वैसे ही ये लोग, ये जो है ये इंसान सामने आ गया था, तो मौसी हंस रही थी। तभी हम लोग, मैं जो है मैं निकल जाती हूँ। अभी जो है दो घंटे का तो टाइम लेगा, आ, तो देखते हैं कब पहुँचूँगी, क्योंकि सिलीगुड़ी में ट्रैफिक के चलते दो घंटा तीन घंटा भी हो सकता है। तो अभी जो है हम लोग बागपुल क्रॉस कर रहे हैं, सिबोक होके जा रही हूँ मैं, जल सॉरी सिलीगुड़ी। एक्चुअली ये वीडियो मैं वन टेक में वॉइस ओवर कर रही हूँ, तो थोड़ा सा मिस्टेक हो जा रहा है, मुझे माफ़ कीजिएगा इसके लिए। और तो और हाँ, अच्छा लग रहा था और थोड़ा सा टेंशन भी हो रहा था, क्योंकि जब भी मैं कोई ब्राइड सजाने जाती हूँ ना, मैं बहुत खुश रहती हूँ। तो कुछ कुछ वीडियो क्लिप्स मैंने, बहुत सारे वीडियो क्लिप्स मैं नहीं ले पाई। अभी मैं डायरेक्ट यहाँ पे पहुँच गई एक टोटो लेके, इसे कहते हैं कोर्ट मोड़, ठीक है। यहाँ से फिर मुझको जाना है बागडोगरा। अगर बागडोगरा के लिए यहाँ से डायरेक्ट नहीं मिलता तो शायद मैं जंक्शन जा सकती थी, पर मुझे डायरेक्ट बागडोगरा के लिए मिल गया। अब बागडोगरा जाऊँगी, वहाँ से फिर मुझे जाना है हंसकुआ। तो देख ही सकते हैं एक मेकअप आर्टिस्ट को कितना तकलीफ़ उठाना पड़ता है। मतलब सब सोचते हैं, देखते हैं कि अरे पैसा ही पैसा, लेकिन ऐसा कुछ ही नहीं है। जैसे देखिए इतनी गर्मी में मुझको इतना सारा सामान लेना पड़ रहा है और इतना ठूसम ठूसी, ये गाड़ी वो गाड़ी, दुनिया का गाड़ी चेंज करके जैसे यहाँ पे मैंने और एक ऑटो लिया, उसके बाद में मैं पहुँच गई हंसकुआ। उसके बाद में वहाँ पे लेने आए थे मुझे कोई, और ये है मेन वेन्यू। यहाँ पे मैं पहुँच जाती हूँ और मैं फिर पहुँचने के साथ साथ मुझे आ, बोलते हैं खाना खाने के लिए। तो आ, वैसे भी दोपहर का टाइम था ना, आ, उस वक्त कितना बज रहा था, I think ढाई तीन बज रहे थे। तो मैं पहुँच जाती हूँ उनके घर और वहाँ पे सब्जी दाल भात मुझे मिलता है, तो मैं खा लेती हूँ और मैं अपने सामान सबको भी रेडी कर लेती हूँ फटाफट, क्योंकि फटाफट करना है, पाँच बजे का टाइमिंग है। और वो पहन रही है लहंगा, तो मैं भी अपना सामान सब रेडी कर दी एंड थोड़ा ज्वेलरी जो है वो सब आप लोग के साथ मैं शेयर कर रही हूँ। और जितने भी मेरे सामान है वो सबको मैं थोड़ा सा क्लियर कर ले रही हूँ काम करने से पहले। और अब मुझे फटाफट करना है तो थोड़ा सा टेंशन में भी हूँ, क्योंकि मुझको आज एनी how घर निकलना है, वरना कल की तरह मुझे बस नहीं मिलेगी लेट हो जाने से, और चैन की नींद मुझे घर में ही आती है। तो देखिए यह है उनका फाइनल लुक। उन्होंने जैसा डिमांड किया था मैं उनको वैसा ही लुक दी हूँ एंड वो बहुत बहुत हैप्पी है। उनका आप फेस देख के ही पता लगा सकते हैं। वैसे उनका और भी फ़ोटो एंड वीडियोस मेरे फेसबुक एंड इंस्टाग्राम में है।
तो अभी मैं निकल गई हूँ घर के लिए। तो ये यहाँ पे एक भाई है जो मुझे अभी हंसकुआ मोड़ तक पहुँचा दे पहुँचा दे रहा है और वहाँ से मुझे अगर ऑटो या बस मिलती है तो ठीक है, वरना वो मुझे बोला कि मैं आपको पहुँचा दूँगा बागडोगरा तक। तो मुझे लकीली बस मिल गया था, उसका भी क्लिप मैं नहीं ले पाई, I am so sorry. Then उसके बाद मैं जंक्शन आई, जंक्शन से मैं जलपाईगुड़ी के लिए बस ली। तो बस में मैं थक गई, मान दे मुझे मन नहीं कर रहा था वीडियो लेने का, लेकिन फिर भी सोची एक छोटा सा क्लिप ले ही सकती हूँ, मैं बहुत बहुत थक गई हूँ। एंड फाइनली पहुँच के मैं सोची आसाम मोड़ में कि मैं मोमो खाती हूँ, ये भैया का मोमो बहुत फेमस है, तो खाई एंड घर गई। यही मेरा आज का पूरा, आज मतलब ये दो दिन का पूरा Vlog था, और भी डिटेल्स में मैं और व्लॉग्स लाऊंगी। तो आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगे लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सबको bye bye and take care.